दोस्तों, आपके फेवरेट शो sirf tum में आगे क्या हो रहा है, क्या देख रहे हैं हम एपिसोड में, चलिए बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. दोस्तों, एपिसोड में हम देखते हैं घर पर रिया और सुहानी का भाई सुहानी का वेट कर रहे होते हैं। उन्होंने एक छोटी पार्टी रखी होती है सुहानी के पास होने की खुशी में। आगे दोस्तों, सुहानी घर आती है और फेल होने की न्यूज़ बताती है और सब लोग शॉक्ड रह जाते हैं। वहां पर रणवीर सुहानी को लेकर परेशान हुआ रहता है और हम देखते हैं रणवीर को माँ का फोन आता है और वो रणवीर को बर्थडे पार्टी के बारे में कहती हैं, पर रणवीर मना कर देता है क्योंकि उसे अपने पापा की रखी पार्टी में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। आगे दोस्तों, सुहानी परेशान हो रही होती है क्योंकि उसने सारे क्वेश्चंस के जवाब सही लिखे थे। हम देखते हैं दोस्तों, रणवीर और उसके दोस्त डीन के ऑफिस में चोरी छुपे जाते हैं और पेपर्स ढूंढते हैं। हम देखते हैं रणवीर को पेपर्स में छेड़छाड़ हुई है ये पता चलता है और सामने से डीन आ जाते हैं। हम देखते हैं दोस्तों, रणवीर डीन से कहता है ये रहा सुहानी का पेपर, उसने एग्जाम में टॉप किया है, रोल नंबर की गड़बड़ी के कारण सुहानी को फेल कर दिया गया, आप इन पेपर्स पर करेक्शन की साइन करिए और सुहानी को एडमिशन दे दीजिए। आगे हम देखते हैं दोस्तों, डीन साइन करने से मना कर देता है और फिर रणवीर कहता है इस कॉलेज के लिए सारे स्पोर्ट्स में मैंने ट्रॉफीज लाई हैं और फिर रणवीर एक एक करके सारे ट्रॉफीज तोड़ देता है। हम देखते हैं दोस्तों, रणवीर कहता है मैं इस कॉलेज के किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं करूंगा और ना ही स्पोर्ट्स होने दूंगा कॉलेज में। सोच लीजिए, कॉलेज की रेपुटेशन का सवाल है। हम देखते हैं आगे डीन मान जाता है और साइन कर देता है और कहता है कल सुबह करेक्टेड लिस्ट नोटिस बोर्ड पर लग जाएगी। आगे हम देखते हैं दोस्तों, रणवीर सुहानी के पापा को फोन करता है और सुहानी का एडमिशन हो जाएगा कहता है और रोल नंबर के कंफ्यूजन की वजह से फेल रिजल्ट आया था कहता है, पर सुहानी के पापा ये सच्चाई सुहानी को नहीं बताते हैं। आगे दोस्तों, रणवीर सुहानी का कॉलेज में वेट कर रहा होता है और अपने दोस्तों से कहता है वो जैसे ही आएगी एक रेड कार्पेट बिछा देना, पर सुहानी नहीं आती है। दोस्तों हम देखते हैं रणवीर खुद जाता है सुहानी के घर और सुहानी के पापा दरवाजा खोलते हैं और दोस्तों एपिसोड खत्म हो जाता है। क्या लगता है दोस्तों, क्या सुहानी रणवीर के साथ कॉलेज आएगी? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.